दिवाली का महत्व महाशिवरात्रि से है और महाशिवरात्रि का महत्व दिवाली से है। महाशिवरात्रि अंत है पुराने कल्प का और दिवाली आरंभ है नए कल्प का, या यूं कहे महाशिवरात्रि आरंभ है संगम युग का और दीपावली अंत है संगम युग का। जैसे कि हर बार हम चर्चा करते हैं, ये हमारे अंतर जगत की यात्रा है। तो जैसे ही संगम युग प्रारंभ होता है, या यूं कहें जब महाशिवरात्रि होती है तभी संगम युग होता है। सबसे पहला त्यौहार है महाशिवरात्रि। बाबा जब इस धरा पर आते हैं, हमें अपना परिचय देते हैं, हमें अंधकार से रोशनी की ओर निकाल कर ले आते हैं। तो ये महाशिवरात्रि है। हमसे हमारे विकर्म, हमारे विकार, मैं ये हमारे इसलिए कह रहा हूँ कि हमारे नहीं है, लेकिन इन्हें हम हमारा मान चुके हैं, तो इन विकारों का दान देते हैं। हम दान देते हैं, वो दान लेते हैं। तो जब हम उन्हें अपना विकार दान में देना शुरू करते हैं, देते चले जाते हैं, तो अभी दिए नहीं है पूरे, शुरुआत हुई है या सोचा है हमने विकार दान में देने हैं। उसने एक रोल मॉडल दिखाया कि ऐसा जिंदगी बनेगी लक्ष्मी नारायण का या श्री कृष्ण का। तो हमारे में उत्कंठा जागी, जिज्ञासा जागी कि हम भी ऐसा बनेंगे। और कौन बनाएगा? शिव बाबा ने आके बताया। तो जैसे जैसे हम उसकी सुनते हैं, उसे चुनते हैं और उसके कहे को मनी मन बुनते हैं, तो हम पर उसका रंग लगना शुरू हो जाता है। और ये दूसरा त्यौहार होली, होली मनाई जाती है। जैसे ही रंग लगना शुरू हो जाता है तो एक नवरात्रे आते हैं राखी से पहले और एक नवरात्रे आते हैं राखी के बाद। तो जो होली के बाद नवरात्रे आते हैं, वो नवरात्रे अर्थ है कि हमें, या यूं कहें मुझे, इन ब्रह्मा कुमारी बहनों की पालना मिलनी शुरू होती है, या मुझ में भी प्रेरणा जगती है कि मैं भी इन जैसा बन लूं। अभी बाप जैसा बात अलग है, लेकिन मैं इन जैसा बन लूं। उनका जीवन अच्छा लगता है, उनका रहन सहन, उनका बात करने का तरीका, उसके पीछे छुपी शुभ भावनाएं अच्छी लगती है और ये जीवन भाने लगता है। तो अभी इंस्पायर नहीं हुए, इम्प्रेस हुए हैं। इंस्पायरिंग लाइफ बनाने की सोच रहे हैं। फिर बाबा कहते हैं अब पवित्र बनो, तो फिर राखी बांध देता है। ये त्योहार आता राखी का।
हम बाहर राखी बांधते हैं। बाबा ने मुझे राखी बांधी, मैंने खुद को भी बांधी, मतलब प्रतिज्ञा का कंगन बांधा, स्वयं को मर्यादाओं में बांधा। जब राखी बंधी तो फिर श्राद्ध आए। श्राद्ध में इस ज्ञान मार्ग में मेरे जो पूर्वज हैं उनकी कहानियां सुनते हैं, उनकी कुर्बानियां सुनते हैं और उनका दीवानियां सुनते हैं, मतलब दीवानापन सुनते हैं, तो वो हमारे जीवन में आता है। तो हम उनके कृतज्ञ होते हैं कि उन्होंने जो मेहनत की और हम मक्खन खा रहे हैं, उन्होंने कैसे कैसे पुरुषार्थ किया। और अगर मैं अंतर जगत की यात्रा कहूँ तो मुझे अपने पूर्व जन्मों की स्मृति आती है, सतयुग की, त्रेता की, कि मैं आदि में परम धाम में ज्योति बिंदु था, फिर दे अनादि स्वरूप में परम धाम में ज्योति बिंदु था, देवता बना आदि में, मध्य में पूज्य बना, फिर ब्राह्मण बना और अब फरिश्ता बन ऊपर जाना है पुनः। तो ये मुझे मेरे ही पूर्वजपन की स्मृति आती है, तो मैं अपने ही इस पूर्वज को याद कर करके उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित करता हूँ। ये श्राद्ध है, मतलब श्रद्धा। जब श्रद्धा भाव आते हैं तो फिर आगे बढ़ते हैं, फिर शारदीय नवरात्रे आते हैं। तो नवरात्रों की चर्चा तो हम कर ही चुके हैं अपनी पिछली वीडियो में। तो अब मैं ही देवी के रूप की ओर बढ़ रहा हूँ, आत्मा। तो उसके बाद नवरात्रे के बाद दशहरा आता है, विकारों का अंत होना शुरू होता है, अंत हो जाता है तो दीपावली आती है। विकारों के अंत के बाद दीपावली आती है। महाशिवरात्रि पे मे-, मेरे विकार खत्म होने शुरू हुए, दशहरा पे विकार खत्म हो गए, तो दीपावली पे मेरे अंदर का ज्योति जग जाती है। ज्योति नवरात्रों में जग गई थी, लेकिन ये ज्योति अब दूसरों को जगानी शुरू हो जाती है। और एक समय ऐसा आता है सबकी इंडिविजुअल जगी हुई ज्योतियां इकट्ठे हो जाती हैं और वो दीपमाला बन जाती है और पूरी अमावस की अंधेरी रात जगमग कर जाती है और लोग पहचान जाते हैं, मान जाते हैं, जान जाते हैं कि परमात्मा के द्वारा जगाए गए ये दीपक हमारे को मार्गदर्शन करेंगे। कुछ उन जगे दीपकों से खुद को जगाते हैं, कुछ उनकी रोशनी से स्वयं के लिए एक रास्ता पाते हैं। और इसी तरह इस कल्प के अंत की ओर बढ़ते हैं। तो ये दीपावली मेरी संपूर्ण और संपन्न अवस्था का प्रतीक है। ओम शांति। आने वाली दिवाली मनाएंगे। इस।